उर्वरा के विक्रे में अनिमितिता बढ़ते जाने प्रतिश्चित ब्रांड का गलत उपियोग कर किसानों को भ्रमित करने और अनूचित लाब अजित करने के आरोप में मैसर से सरस्वती फटलाइजर से शापुरा भिजानी के संचालक राहूल राठोर बायर फटलाइजर बढ़वानी के एरिया मैनेजर रवीनरे चौरसिया एवं संचालक बायर फटलाइजर तत्कली रोड बढ़वानी के विरुदिश शापुरा थाना में एफाई यार उपसंचालक रश्री डॉक्टर एसके निगम से प्रकरन के बारे में प्राप्त जानकारी के अनुसार विगत दिनों शहपुरा अस्तेथ उर्वरक विक्रेताओं के प्रतिष्ठानों का भौतिक सत्यापन वरिश्र क्रेश्री विकास अधिकारी एवा मूरवरक निरक्षक शहपुरा मीघा अकरवाल एवा विशेवस्तु विशेशा के पाटन पंकश रिवास्तव ने किया उन्होंने बताया कि बहुत एक सत्यापन के दौरान मेसर्स सरस्वती फर्टिलाइजर्स शहपुरा भीटाउनी के प्रतिष्ठान पर ब्रांड नेम रासी सर्दार फासफेट सोलू ब्लाइसिंग बैक्टिरिया और्गेनिक सब्सिट्यूट ओफ डिएपी कंपनी बायर फ प्रतिष्ठान का लाइसेंस प्रबंधक निधी राठोर के नाम पर है जबकि निरक्षन के दौरान राहुल राठोर उपस्ते थे जो प्रतिष्ठान पर संपोन विवसाय संपादित करते हैं श्री राठोर द्वारा साचिपिकट ओफ सोर्स ओ फार्म प्रसुत किया गया जो की उर्वरक लाइसेंस में इंद्रास नहीं था साथ ही ओ फार्म का परिक्षन उर्वरक निरक्षक द्वारा किये जाने पर पाया गया कि प्येज़वी का ब्रांड नेम रासे से विक्रय करने की अनुमत साथ अक्टूबर 2021 से प्राथ थे निरक्षन में बैक पर आवश प्राइवेट लिमिटेड के तकली रोड जिला बढ़वानी के एरिया मैनेजर रवेंद्र चौरसिया द्वारा सरस्वती फटिलाइजर को यहां उर्वरक उपलब्द कराया किया था उन्होंने बताया कि इस प्रेकरन में बायार फटिलाइजर प्राइवेट लिमिटेड बढ़वानी की ब्रांड नेम का गलत उप्योग कर क्रशकों को ब्रमित किया जा रहा था। कि अलावा अन्य निर्माताओं से उर्वरग प्राप्त कर वेवसाई कर उर्वरग अधिनियम 1988 का उलंगन किया था। यह चीज यूज कर रहा है ना यह चीज अपके उसमें आपके कहीं संदार्शक्ति लेगें हैं। यह चीज है। यह चीज है। जब इनका पूरा डेटेल लिया गया कंपनी का तो यह बढ़वाली में रजिस्टर्ट कंपनी है। और इसका हमारे जो डारेक्टेट वो पाल से इसकी परमिशन है। परन्तु राशी पीएसबी के नाम से का प्रोड़क्त बेशने के लिए इनको परमिशन है। और इनके द्वारा ब्रैंड का यूज किया गया है सर्दार डियेप। जिस पर आज बिबिने धाराओं के अंतरगत हमारे जो आवशे बस्तु अधीनियम और उर्बरक नियंतर नार्देश के धाराओं के अंतरगत हमारे जो उर्बरक निरिक्षत हैं मेगा अगरवाल उनने शापुरा थाने में F.I.R. दर्ज कराई है। इससे पहले भी बेलखेडा के अंतरगत एक खाद पकड़ी गई थी जिसमें F.I.R. दर्ज हुई है। हाँ यह हमने अभी कल ही F.I.R. दर्ज कराई है इस पर भी। हम लोग बुरा अभ्यान चला रहे हैं किसानों को कि नकली और असली खाद को आइडेंटिफाय कैसे कर सकते हैं। इसी के उसमें हमारे किसान बहुत अवेर किसान है। उसने डी एपी ली होगी पेलखेडा से। और उसने उसको टेस्क अटेस्क करगे एक जिसके अवे प्रतीत हुआ। उसने तुरह मुझे संड़े के दिन था अश्रण किया कि मारडम यह नकली खाद हैं यहां डी अपी मिल रहे हैं। जिसपर हमारी टीम के संचालग को ने सूचित किया। उन्होंने टीम कटिद करके तुरन भीजा और वहाँ पर ने देखा कि चवालिस बोरी डियेपी मिला हमें आइपील कंपनी का और जिस पर कोई भी हुक नहीं लगे हुए थे और दूसरा यह था कि उसके पास को फॉर्म भी कंपनी का जोड़ा हुआ नहीं था डीलर के पास ड जब आपको किसानों की है उसने बताया किसानों की जब हुआ ने सूची मागी तो उसने पर्ची जो दी थी हमें वो डवल लॉक जब लपूर की खाद निकली हुए थी और जो नाम थे उस पर हमने उस नाम को जब तैली कराया तो वो खाद उनको नो चार नो दोहजार तो इफको वालों ने भी लिख कर के दिया है कि पहला तो उनों ने बैक देकर ही का कि खाद उनकी प्रतीत नहीं हो रही है दूसरे है कि 12 साथ को उनकी लास्त रेक जबलपुर में आइपेल की लगी ती उसके बाद कोई ब्राइब नहीं लगी हमने डिएमों से भी लिखित जिस पर भी आवश्य बस्तो अधीनियम और उर्बरक नियंतर्ण आदेश की धारों पे फायर दर्च कराए गए बेल खेडा थाने में